अगर फ्रेंड्स आपने Flipkart से बहुत सारे सामान एक साथ ऑर्डर किए थे और उनमें से एक ऑर्डर या दो ऑर्डर को कैंसिल किए होंगे तो आप उस ऑर्डर का जो स्टेटस है अगर आपको चेक करना है तो आप किस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको Flipkart जो ऐप है उसे ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे तरफ आना है और अकाउंट वाला ऑप्शन पे है आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको ऑर्डर वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर जितने सारे आपका ऑर्डर्स है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो ऑर्डर कैंसिल किए थे उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ये वाला जहाँ पर आपका सारा जितने सारे ऑर्डर किए थे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं सी ऑल अपडेट्स जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो ऑर्डर कैंसिल किए हैं वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो अब आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, चलिए बैक चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको चेक करना है। बैक आते हैं और यहाँ पर जो लिखा हुआ है व्यू ऑल, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं ये वाला जो ऑर्डर है मैंने कैंसिल किया था, तो यहाँ पर आपका देख सकते हैं रिक्वेस्ट लिखा हुआ है, रिटर्न रिक्वेस्ट, तो ट्रैक रिटर्न्स पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो ऑर्डर है जो कैंसिल किए थे वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि स्टेटस क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो प्रोडक्ट है जिसे मैंने कैंसिल किया था वो यहाँ पर रिटर्न हो चुका है और यहाँ पर आपका जो पैसा है रिफंड आने में अभी देर होगा, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं रिफंड का जो ऑप्शन तक नहीं आया है। जैसे यहाँ पर रिफंड के ऑप्शन तक आ जाता है उससे पहले ही आपका पैसा जो है आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो इसी तरह से आपको भी चेक करना है कि आपका जो ऑर्डर है जो कैंसिल किए थे उसका स्टेटस। अगर फ्रेंड्स मेरा वीडियो देखकर आपको हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। साथ साथ मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्लीज़ फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड वीडियो को अंत तक देखने के लिए।